So good evening everyone. Yes, let's start with your commercial bank. See dear, last lecture में तो हमने आपका ये कंप्लीट किया था आरबीआई और उसके फंक्शन, केन केन क्रॉस की डेफिनेशन, ठीक है। तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे commercial bank. Guys, what do you mean by this your commercial bank? होती क्या है ये कमर्शियल बैंक, ये बताओ। What do you mean by this term? एक तो तुम्हारे अभी सबसे पहले तुमने तुम्हारे अब्बा जी के बारे में पढ़ा, ठीक है, हमने हमारे अब्बा जी के बारे में पढ़ा, वो कौन थी? आपकी आरबीआई थी। अब यहाँ पे कौन आ गए? हम आ गए, जिनका मेन पर्पस क्या है? सिर्फ और सिर्फ क्या है गाइस? पैसे कमाना, सिर्फ और सिर्फ पैसे कमाना। अच्छा, कॉमर्शियल नाम से दिख रहा है कि कॉमर्शियल बैंक है, इसका मतलब गाइस ये ऐसी बैंक है जो कॉमर्शियल नेचर की है, ये ऐसी बैंक है जो प्रॉफिट सीकिंग बैंक्स है, जिनका मेन पर्पस ही है पैसे कमाना, ठीक है। डन एवरीवन, ओके, ठीक है, पैसे कमाएंगे। बट ये कॉमर्शियल फॉर्म्स के भी टाइप्स होते हैं ना। How many types of commercial banks are there? There are four types. चार चार टाइप्स होते हैं गाइस कॉमर्शियल बैंक्स के। वो टाइप्स होते हैं, एक पहला हो जाता है आपका पब्लिक सेक्टर बैंक, ठीक है, मतलब पब्लिक सेक्टर बैंक बना के तुम पैसे कमाते हो और लोगों को लूटते हो, ठीक है। लोगों के बीच में यहाँ से डिपॉजिट लोगे, इनको लोन दोगे, इन दोनों के बीच में जिसने डिपॉजिट दिया है उनको उसका पैसे से, वो पैसे से अच्छा खासा इंटरेस्ट कमाएंगे और हम उनको थोड़ा सा इंटरेस्ट देंगे, ठीक है। तो यहाँ से भी प्रॉफिट, और जब लोन दे रहे हैं तो हम ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे, ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे इनसे, तो यहाँ से भी इंटरेस्ट, तो ये इंटरेस्ट इंटरेस्ट में अच्छा खासा ये लोग प्रॉफिट कमाते हैं, ठीक है। डन, आई होप बात समझ में आ रही है। फिर प्राइवेट सेक्टर बैंक बना के आप प्रॉफिट कमाते हो, प्राइवेट सेक्टर बैंक बना के आप लूटते हो, रीजनल रूरल बैंक बना के आप लूटते हो, एंड फॉरेन बैंक बना के आप लूटते हो, ठीक है। नाउ लेट मी नो कि भाई कितने लोगों को इनका मतलब पता है। What do you mean by this your public sector bank guys? Public sector banks क्या होती है? पब्लिक सेक्टर बैंक्स क्या होती है बोलो। What do you mean by this public sector bank? What क्या होती है पब्लिक सेक्टर? क्या चालू है आप लोगों का? ढोकलो। <laughs> अरे फिर यार तुम लोग सुनते नहीं तो क्या बोलना मैंने आप लोगों को, खुद ही बातें शुरू कर दी। यस, बोलो पब्लिक सेक्टर बैंक क्या होती है? गाइस ऐसी बैंक, ये ऐसी बैंक है जिसका होल एंड सोल कंट्रोल होता है गवर्नमेंट के पास, जो पब्लिक के लिए है। इसका मतलब जो गवर्नमेंट के लिए है, समझ में आ रहा है? Public finance, public revenue, government finance, government, याद आ रहा है एवरीवन? अरे बोलो, पब्लिक और गवर्नमेंट के बीच में ना एक इतना प्यारा रिश्ता ना, जो तेरा है वो मेरा है, जो मेरा है वो तेरा है। मतलब वो बोलने के लिए ऐसा जरूर बोलती है कि जो तेरा है भाई वही मेरा है, ठीक है, बट जो मेरा है वो तेरा नहीं है अल्टीमेटली। मतलब जो वो लोग इनकम कमाते हैं वो इनका नहीं रहता है, ठीक है, क्लियर एवरीवन? ओके, तो ये पब्लिक सेक्टर बैंक क्या होती है, फटाफट से यहाँ पे आप रफ में लिख लो ब्रैकेट करके, which is controlled by government sector, जो पूरी तरह गवर्नमेंट सेक्टर कंट्रोल करती है, ठीक है ना। What do you mean by this private sector? Which is owned, which is controlled by your private shareholder, private shareholders. समझ में आ रहा है, जो प्राइवेट शेयर होल्डर्स कंट्रोल करता है, ठीक है ना। What do you mean by this regional rural bank? Guys ये जो, ये वो बैंक है जो रीजन्स में है, गांव गांव में है, रूरल एरियाज में है, समझ में आ रहा है। एंड ये भी गांव में बैठ के क्या कर रही है, प्रॉफिट कमा रही है मस्त अच्छा खासा, ठीक है। These are your rural bank, regional rural bank, particular particular area में रीजनल बैंक्स हैं। And what do you mean by this term foreign bank? Foreign bank क्या होती है? Anyone? Yes, foreign bank क्या होती है? फॉरेन बैंक, अरे मस्त, एक बहुत ही मस्त वाली लाइन बोलूँ क्या, एकदम भारी, एकदम भारी, ध्यान से सुनना। जिसकी कर्म भूमि, कर्म भूमि जिसकी इंडिया में है, लेकिन उसकी जन्मभूमि इंडिया के बाहर है, विदेश में है। जो जन्म हुआ है बाहर, विदेश में जन्म हुआ है, लेकिन वो कर्म करता है इंडिया में। क्लियर मैम? मतलब, मतलब फॉरेन बैंक है, फॉरेन में पली बड़ी है यार, लेकिन कमाती यहाँ है, काम यहाँ करती है। डन, समझा? एक नंबर, इसका मतलब which is incorporated in foreign country and जो ऑपरेट का, एक मिनट, इनकॉर्पोरेट कहाँ हुई है, एग्जैक्ट टर्म बोलो, इनकॉर्पोरेट कहाँ हुई है? फॉरेन कंट्री, फॉरेन कंट्री में इनकॉर्पोरेट हुई है गाइस, कंपनी नहीं है, कंट्री। लेकिन उसका ऑपरेशन कहाँ होता है? Operated in Indian, operated in India, India में काम करती है, समझ में आया? यो थर्ड, समझ में आया आपको? पब्लिक सेक्टर बैंक से होता है जो गवर्नमेंट के अंडर में होता है, फुल्ली कंट्रोल होता है, गवर्नमेंट उसके शेयर होल्डर्स होती है, सारे होल एंड सोल जो भी ट्रांजैक्शन होता है वो गवर्नमेंट संभालती है। बॉस प्राइवेट सेक्टर में प्राइवेट शेयर होल्डर्स आ जाते हैं। रीजनल रूरल बैंक गाँव गाँव में पर्टिकुलर पर्टिकुलर रीजन में ये बैंक्स होती है। अंसारी बैंक ना तूफान प्रॉफिट कमाती है, ठीक है, तूफान पैसा कमाने के लिए बैठी है। अच्छा पैसा कैसे कमाते हैं अब ये बताना मुझे। और फॉरेन बैंक तो मैंने आपको बहुत ही मस्त तरह से बताया, जिसकी कर्मभूमि इंडिया में है लेकिन जिसकी जन्मभूमि कहाँ है? फॉरेन भूमि। ऑपरेशंस मतलब काम करती है भाई, यहाँ पे काम करती है, पैसे कमाती है इंडिया में, भारत में पैसे कमाती है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, ये इनकॉर्पोरेट होती है फॉरेन कंट्री में, काम करती है इंडिया में, तो ये कहाँ के कानून फॉलो करेगी, कौन सा एक्ट फॉलो करेगी? ये फॉरेन कंट्री का जो एक्ट है, फॉरेन कंट्री में जो भी बैंकिंग रेगुलेशन कुछ एक्ट होगा वो भी फॉलो करेगी, और साथ ही साथ इंडिया का बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1932 भी वो फॉलो करेगी, 1934 भी वो फॉलो करेगी। क्लियर? 1932 ना आपका पार्टनरशिप एक्ट है, ठीक है, 1934 इज योर आरबीआई एक्ट, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, हल्का सा डिफरेंस है। ओके जी, यस, दोनों एक्ट फॉलो करेगी, वहां भी और यहाँ भी, ठीक है, क्लियर। चलो तो यार मुझे अभी एक बात बता दो ना, चलो आ जाओ अभी थोड़ा सा पढ़ ले क्या, थोड़ा सा कुछ डिटेल देख ले क्या क्या लिखा है, या फिर ये बाद में देखते हैं, चलो आज समझ लेते हैं, ठीक है। मेन इनका काम क्या होता है, केन क्रॉस, मेन काम क्या होता है, ऐसी बैंक है जो फिनेंशियल इंटरमीडियरी है, जो डीलर है लोन्स में और डेट्स में, लेना देना करती है लोन में और डेट्स में, उधारियां देती है उधारियां लेती है, डन। पैसे कमाती है, मेन टारगेट सिर्फ यहाँ पे इतना ध्यान रखना, पैसे कमाती है भाई बॉस, पैसा कमाती है। डिपॉजिट्स लेकर ये बैंक है, ये बैंक डिपॉजिट लेके पैसे कमाती है। मैम कैसे? मान लो किसी ने ना एक करोड़ रुपए डिपॉजिट किया, ठीक है, तो ये छः परसेंट इसको इंटरेस्ट देगी, छः परसेंट इसको इंटरेस्ट देती है, बट ये एक करोड़ रुपए यूज करके ये अच्छा, मान लो ये एक करोड़ रुपए, ठीक है, अगर इसने सामने वाले को लोन दे दिया तो ये कितना चार्ज करती है bank? On an average twelve percent वो इंटरेस्ट चार्ज करती है, ठीक है, जस्ट एन एग्जाम्पल। तो छः परसेंट का तो गाइस इसका बैठे बैठे का इनकम हो गया ना, बैठे बैठे की कमाई है इसकी, समझ में आ रहा है क्या? First point, acceptance of deposits, यहाँ से पैसा कमा रही है, ठीक है। अब आप डिपॉजिट में सारी चीज़ एक्सप्लेन कर दो कि this deposit are of two types, एक होता है तुम्हारा डिमांड डिपॉजिट, एक होता है तुम्हारा टाइम डिपॉजिट, ठीक है। फिर demand deposit is further divided into two types, एक होता है तुम्हारा करंट अकाउंट, दूसरा होता है तुम्हारा saving account. Time deposit, recurring deposit, FD, ठीक है। ये मैंने आपको ऑलरेडी अच्छी तरह से बताया था, बट फिर भी ये टॉपिक में और डिटेल में बताने वाली हूँ। पैसे कमाती है, बाद में वापस से आ जाओ अपने पॉइंट, पैसा कमाती है, डिपॉजिट्स लेकर पैसे कमाना, लोन्स एंड एडवांसेस देकर पैसे कमाना, कुछ और अदर काम करके पैसे कमाना, जैसे कि फंड ट्रांसफर करना, ठीक है, पीरियोडिकल पेमेंट्स कर दिया, मान लो आपने बैंक को अपॉइंट कर लिया कि भाई इलेक्ट्रिसिटी बिल मेरा आप हर महीने पेमेंट कर दिया करो, ठीक है, या फिर हर महीने लोन का इंस्टॉलमेंट मेरे अकाउंट से ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाए, एसआईपी डिडक्ट हो जाए, सामने वाले पर्सन को हर महीने दस दस हज़ार रुपये चले जाए मेरे अकाउंट से, ये सारे पीरियोडिकल पेमेंट्स आप इससे कर सकते हो। फॉरेन एक्सचेंज के थ्रू जो पैसे कमाती है, डीमैट फैसिलिटी के थ्रू, मोबाइल बैंकिंग के थ्रू, मनी कलेक्शन के थ्रू, मर्चेंट बैंकिंग के थ्रू। मर्चेंट बैंकिंग मतलब वो जो आप तुम कार्ड स्वाइप करवाते हो ना बिग बाजार में जाके, येस और नो, वो है मर्चेंट बैंकिंग। येस ऑब्वियसली उससे भी पैसे कमाती है। Safe deposit lockers, internet banking, इन सब के थ्रू बैंक क्या करती है, आपसे पैसे कमाती है। समझ में आ रहा है? Clear everyone? यस। उसके अलावा क्रेडिट क्रिएशन करके पैसे कमाती है, मतलब ये वही वाला पॉइंट हो गया है जो अब मैंने बताया ना आपको। क्रेडिट क्रिएशन मतलब क्या होता है, चलो ये बताओ। जो डिपॉजिट आया उसका कुछ हिस्सा हम कैश रिजर्व रखेंगे और बचा हुआ हिस्सा हम सामने वाले को क्या दे देंगे, लोन दे देंगे। कुछ पैसा हम आरबीआई के पास में सीआरआर एंड एसएलआर रखेंगे। ये मैंने ऑलरेडी आपको सीआरआर एसएलआर एक टॉपिक में बहुत ही बेहतरीन तरह से समझाया। Done everyone. जो डिपॉजिट बैंक लेती है, मान लो एक करोड़ रुपए ली है, तो उसका कुछ हिस्सा जो भी सीआरआर का रेट होगा ना, उतना हम कैश रिजर्व में आरबीआई के पास में कैश रिजर्व रखेंगे। क्यों? क्योंकि तुम यहाँ पे क्रेडिट क्रिएट कर रहे हो यार, क्रेडिट दे रहे हो, लोन दे रहे हो। समझ में आ रहा है? आपके पास में इतना पैसा नहीं है लेकिन आप लोन दे रहे हो, तो तुम पूरा एक करोड़ का एक करोड़ लोन नहीं दे सकते। तुम्हें ऑब्वियसली कुछ हिस्सा इसका इनके पास में, आरबीआई के पास में रखा होगा, डिपेंडिंग अपॉन द रेट्स, जो भी प्रिवेलिंग रेट्स है एसएलआर और सीआरआर के, एंड बचा हुआ पैसा आप लोन दे सकते हो दूसरे बैंक को या दूसरे किसी, किसी को भी जिनको चाहिए हो। ठीक है, क्लियर? बस गाइस दैट्स इट। यही इसके पॉइंट्स है। क्या क्या पॉइंट है? एक डिपॉजिट लेती है, एक एडवांस करती है, लोन, लोन देती है, ancillary functions and credit creation, सब कामों से पैसा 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 कमाती है। Done. Only four points were there. Acceptance of deposits, giving advances and loans, ancillary functions and credit creation. Clear everyone? Done. बोलो रट्टा हुआ क्या? मारा रट्टा मेरे साथ? बढ़ू आगे? चलो आ जाओ फिर ये टॉपिक खत्म कर देते हैं line by line and word by word. I hope मैंने आपको सारी चीज़ें समझा दी। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा डिटेल में line by line and word by word से देखेंगे।
चलो जी आ जाओ। Commercial bank it act as a intermediary. नीचे की डेफिनेशन में पढ़ लिया था कि वो इंटरमीडियरी एक्ट करता है पूरे कंट्री के फिनेंशियल सिस्टम के लिए, जो सेवर्स को और इन्वेस्टर्स को एक साथ लाता है। मैडम सेवर्स कौन? सेवर्स मतलब जो डिपॉजिटर्स है, जो उन्होंने पैसा डिपॉजिट किया वो कर क्या रहे हैं? मानो तुम्हारी मम्मा ने दस हज़ार रुपये बैंक में क्या करवा दी, एफडी करवा दी, फिक्स डिपॉजिट कर दिया। रिकरिंग डिपॉजिट तुम्हारे डैडी ने तुम्हारे अकाउंट से जो भी उनको सैलरी आती है वो इमरजेंसी फंड के लिए दो तीन हज़ार रुपये या पाँच हज़ार रुपये हर महीने कटता है डैडी का, वो क्या हो गया, आरडी हो गया। एवरी मंथ जो करता है रिकरिंग कटता है वो आरडी हो गया। और जो मम्मा एक साथ डालती है पचास हज़ार रुपये पाँच लाख रुपये, वो हो गई तुम्हारी मम्मा की एफडी। समझ में आ रहा है? टाइप्स भी बता रही हूँ मैं यहाँ पे आपको, एक एफडी और आरडी दोनों एग्जाम्पल दिए गए। समझ में आ रहा है? मतलब क्या हो गया, ये दोनों ने क्या किया है डियर, सेविंग की है, सेविंग की है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, ये सेविंग क्या सिर्फ मम्मा और डैडी कर रहे हैं और कुछ ऑप्शन नहीं है? है। करंट अकाउंट में भी तो पैसा पड़ा है। करंट अकाउंट क्या है, बिजनेसमैन ने अकाउंट ओपन किया है, इसमें भी तो कुछ पैसा पड़ा है। और सेविंग अकाउंट जो भी सैलरीड क्लास स्मॉल ट्रेडर्स ने कुछ पैसा जमा करने के लिए सेव किया है, ये क्या हो गया, saving account. Clear everyone? Okay. तो अब मुझे बताओ, this act as intermediaries in the country's financial system, पूरे कंट्री का फाइनेंशियल सिस्टम के लिए ये इंटरमीडियरी एक्ट करता है। टू ब्रिंग सेवर्स, सेवर्स जिन्होंने पैसा जमा किया ना बैंक के पास में, उन सबको इकट्ठा लाता है। एंड इन्वेस्टर्स, इन्वेस्टर्स मतलब ये लोग ना अपन से पैसा लेकर कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं। कोई अपने बिजनेस के लिए पैसा मांग रहा है, लोन मांग रहा है, कोई अपना शॉप खोलने के लिए पैसा मांग रहा है, कोई अपनी कंपनी ओपन करने के लिए पैसा मांग रहा है, कोई पार्टनरशिप फर्म ओपन करने के लिए पैसा मांग रहा है, कोई व्हाट यू कैन से कोई ट्रेडिंग करने के लिए पैसा मांग रहा है। समझ में आ रहा है? अल्टीमेटली ये लोग क्या कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं। समझ में आया? They bring they these are the intermediaries in the country's financial system जो सेवर्स और इन्वेस्टर्स को साथ साथ लाते हैं। They are profit seeking financial institution. Profit seeking, ये तो पॉइंट अब आपको हमेशा याद आएगा। कॉमर्शियल बोला तो प्रॉफिट प्रॉफिट पूरा याद आना चाहिए और ये चारों पॉइंट्स याद आने चाहिए। डन, आएंगे एग्जाम में याद? ठीक है जी। Commercial banks play an important role, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं commercial bank in utilising saving and allocating them to various economic sectors.
ठीक है, मतलब these play an important role in utilizing saving. जो आपने सेविंग डाली है एक करोड़ रुपए, ठीक है, इसको मोबिलाइज करना मतलब यूटिलाइज करना, और अलोकेट करना मतलब डिस्ट्रीब्यूट करना। यहाँ लिखो यूटिलाइज, यूटिलाइजिंग लिखो यहाँ पे, एंड यहाँ पे लिखो डिस्ट्रीब्यूटिंग। इनसे लेके हमने क्या किया, डिस्ट्रीब्यूट किया टू वेरियस इकोनॉमिक सेक्टर्स। ये सब क्या है, कंपनी, शॉप, पार्टनरशिप फर्म, ये सब क्या है गाइस, इकोनॉमिक सेक्टर्स ही तो है। इकोनॉमी के डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स है। चलो यहाँ पे अगर मैंने बोल दिया एग्रीकल्चर सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर, फिर डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स हो गए वो आपके इकोनॉमी के। समझ में आ रहा है? It includes both scheduled commercial bank और as well as non scheduled. अब मैम ये क्या होता है, शेड्यूल मतलब जो लिस्टेड है, जो लिस्ट में दिया है, which is as per schedule, ठीक है। कॉमर्शियल बैंक को भी देखो, scheduled commercial banks are those which are included in the second schedule of RBI Act 1944, 1934, sorry. Now, ये मैंने आपको बताया कि जो भी बैंक है उसको Reserve Bank of India RBI Act follow करना होता है, ये मैंने आपको पहले से बताया, ठीक है। तो आरबीआई एक्ट में कुछ शेड्यूल दिया होगा, उसमें तुम फिट बैठते हो तो you are schedule commercial bank, if you are not fit you are non schedule. समझ में आया? इन शॉर्ट आरबीआई एक्ट का अगर सेकेंड शेड्यूल तुम कंप्लाई करते हो then you are schedule commercial bank, if not then you are non schedule commercial bank. Clear everyone? Priyanka क्या बोल रहे हो? ठीक है चलो। अब ये कितने टाइप के होते हैं? चार कैटेगरी के होते हैं। इनके फंक्शन और इनकी ओनरशिप चार टाइप के होती है। एक होती है पब्लिक, मैंने आपको बता दिया, प्राइवेट सेक्टर ये भी बता दिया, regional rural and foreign bank ये भी बता दिया गाइस, ठीक है। ये हमेशा लिख कर आना, इसका डिटेल नहीं पूछा जाएगा, लेकिन एक एक लाइन में अगर मान लो आपको ऑब्जेक्टिव पूछता है तो आपने आंसर करना चाहिए, इसलिए मैंने आपको बताया, ठीक है। डेफिनेशन क्या हो जाएगी कॉमर्शियल बैंक की? Professor Cairncross, a bank is a financial intermediary. एक बीच में ऐसा इंटरमीडियरी होता है, बी इंटरमीडियरी मतलब मिडिल मैन, अब ये आदमी तो नहीं है तो मिडिल वाला पर्सन, ठीक है, तो इंटरमीडियरी वर्ड यूज होता है, फाइनेंशियल इंटरमीडियरी, पैसों का इंटरमीडियरी है, समझ में आ रहा है। जो डीलर है लोन्स में एंड डेट्स में, लोन्स एंड डेट्स में जो डील करता है। Done everyone, it's a financial intermediary which is the dealer of loans and debt. Simple सी तो लाइन है यार। Now function of commercial bank जरा एक बार देखो कितनी कितनी बार एग्जामों में पूछा है। चलो आ जाओ। Function of commercial bank, acceptance of deposits, मतलब डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करना मतलब, अच्छा वापस से प्रॉफिट कमाते हैं इसलिए सारे चार पॉइंट्स आ रहे हैं। डिपॉजिट लेंगे, लोन एंड एडवांस देंगे, बाकी के कुछ काम करेंगे, क्रेडिट क्रिएशन करेंगे। सीआरआर थोड़ा सा पैसा उनके ऊपर वाले के पास रख देंगे, हमारे अब्बा जी के पास रख देंगे, अब्बा जी भी खुश और हम भी खुश। अरे सैलरी कमाते हो, पैसा कमाते हो तो डैडी मम्मा को कुछ देते हो या नहीं देते हो, या पूरा पैसा खुद उड़ा लेते हो? देना पड़ता है ना, अब्बा जी को भी कुछ देना पड़ता है ना घर के। डन, अदरवाइज तहलका। चलो जी आ जाओ। एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट। अब क्या बोलोगे? Accepting deposit is most important primary function of commercial bank. Obviously ये सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है यार, पैसा लेना। Deposits constitute main source of funds for this bank. ये बैंकों के पास में पैसा कहाँ से आता है? डिपॉजिट हम डालते हैं ना तो ही आता है, पता है। पैसा हम कमाते हैं और हम बैंक को देते हैं, क्या बात है। Savings lead to creation of deposit. और ये जो सेविंग्स है, आप जो सेविंग कर रहे हो पैसा, इट लीड्स टू डिपॉजिट। ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। आप जॉब करोगे, एम्प्लॉयमेंट होगी तो इनकम कमाओगे, इनकम होगा तो कुछ पैसा सेव करोगे, कुछ पैसा कंज्यूम करोगे, नहीं पहले कंज्यूम करोगे फिर सेव करोगे, ये सुनो, कुछ पैसा कंज्यूम करोगे फिर कुछ पैसा सेव करोगे, सेविंग्स हो जाएगा, बैंक में डिपॉजिट्स वगैरह करोगे, डिपॉजिट बड़ा हो जाएगा, जब सेविंग बड़ी हो जाएगी आप उसको investment कर दोगे। तो ये ये दोनों पार्ट है। सेविंग हो गई, डिपॉजिट में जाके जमा कर दिया। अब डिपॉजिट कितने टाइम के होते हैं? देर आर टू टाइप, एक है आपका डिमांड, दूसरा है टाइम। डिमांड मतलब which are withdrawable on the basis of demand, मतलब जो विड्रॉ कर सकते हो तुम जब तुम डिमांड चाहो, जब तुम चाहो तब विड्रॉ कर लोगे। These are withdrawable on demand, मतलब क्या हुआ, जब तुम चाहो तब विड्रॉ कर सकते हो। Clear this part? They are in the form of current account and saving account. ये सी ए ये है, ये ऐसे ये है नोट्स में, ढूंढना मत, लिख लो डाउट होता है तो। वैसे यहाँ पे लिखा है current account and saving account, ठीक है जी। करंट अकाउंट क्या होता है, मान लो पता है क्या कैसा होता है करंट अकाउंट में, आ, कोई बिजनेसमैन है, ठीक है, उसको बहुत बार बैंक में डेली पैसा निकालना और जमा करना, फिर निकालेगा फिर जमा करेगा, फिर निकालेगा फिर जमा करेगा, डेली डेली पैसा डालेगा जमा निकालेगा डालेगा निकालेगा, ठीक है, उसको हर बार ये ट्रांजैक्शंस करने होता है, तो इसलिए वो करंट अकाउंट ओपन करता है। सेविंग अकाउंट में लिमिट है, करंट अकाउंट में there is no limit. Clear everyone, this part clear? और तो और तुम करंट अकाउंट से ना उधार भी ले सकते हो, सेविंग अकाउंट से तुम उधार ही नहीं कर सकते, ओवरड्रॉ नहीं कर सकते हो। करंट अकाउंट में तुम मान लो जैसे तुमको ना कुछ लिमिट दी होती है दस लाख रुपए, ठीक है, दस लाख रुपए तुम्हारे अकाउंट की लिमिट है, तो तुम दस लाख रुपए एक्स्ट्रा का विड्रॉ कर सकते हो, समझ में आ रहा है? ओवरड्रॉ कर सकते हो, ओवरड्रॉ, विड्रॉ नहीं। विड्रॉ मतलब क्या होता है, जितना बैलेंस है उसको विड्रॉ कर, ओवरड्रॉ मतलब एक्स्ट्रा का पैसा निकाल लेना। Clear this term, this two terms are clear? Overdraft, overdraw, overdraft facility, ओ ओ तभी वर्ड आता है ये ओवरड्राफ्ट, ओडी ओडी बोलते हैं अपन, yes, overdraft, over and above you draft.
अरे मान लो तुम्हारे जो करंट अकाउंट है, now it depends upon you and your transaction. बड़े बड़े लोगों को तो बहुत बड़ी बड़ी लिमिट्स होती है, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होती है उनको बहुत भारी भारी लिमिट्स होती है, ठीक है। हाँ, फिर ऑब्वियसली, ऑब्वियसली वो तो लगता ही होगा, तो सवाल ही नहीं होता, इंटरेस्ट तो लगेगा ना डियर, ठीक है। चलो ये देखो यहाँ पे लिखा है, is allowed to withdraw excess balance in account, ठीक है। It is usually open by businessman, जिनको डेली पैसा डालना पैसा निकालने की ज़रूरत है। कॉरपोरेशंस, देखो कई बार देखो कंपनी में ना एक कैशियर बैठा होता है, कोई भी कंपनी में ना एक कैशियर होता है, वो कैशियर क्या करता है, जो भी पैसा रोज आया है वो रोज जाता है बैंक में डिपॉजिट करता है, घर जाते जाते पैसा डिपॉजिट करता है बैंक में और फिर घर जाता है। ये रोज जमा करना या रोज निकालना पैसा, ठीक है। ओके ना बिजनेसमैन ओपन कर सकते हैं, corporation, industrial houses, trust etcetera, जिनके पे जिनके भी पास में, इनफैक्ट आप भी करंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि आप नहीं कर सकते, ठीक है। हाँ, आपको एक बिजनेस दिखाना पड़ेगा आपका, ये एक चीज़ है, ठीक है। Done everyone. Now saving account क्या होता है? These are open mainly by the salaried class. Guys salaried class open करेगा, स्मॉल ट्रेडर या मिडिल क्लास लोग ओपन करेंगे, who wish to save part of their income with the bank. जो जो भी उनका घर में उन्होंने जमा किया है, सेव करना उनको कुछ पैसा बैंक में, वो लोग ओपन करेंगे। Who wish to save part of their income, income का कुछ part of their income into the bank. Guys line same लिखना एग्जाम में, बस हाथ जोड़ के विनती, मस्ती में पढ़ाना ये सारी चीज़ें सब आप अलग पार्ट होता है। मेन बंदा जो टॉप करता है वो तो वही होता है जो एज इट इज लिखता है, ठीक है। एज इट इज मतलब रट्टा मारने भी नहीं बोल रही हूँ, बट ये ऑब्वियसली पॉइंट सेम होने चाहिए, अंदर की कुछ लाइन्स होनी चाहिए, टेक्निकल आप पढ़ के जा रहे हो बुक से, उतना समझ में आना चाहिए उनको एग्जाम में, ठीक है। कि आपने साल भर बुक पढ़ाई की है, आप पढ़ रहे हो बार बार और आप वैसा ही आंसर जब लिख कर आते हो एकदम ditto, no one is expecting from you, but थोड़ा बहुत फिफ्टी सिक्सटी परसेंट अगर आंसर सेम होता है, सेवेंटी परसेंट भी सेम होता है, तो थर्टी परसेंट वो लोग आपको माफ करते हैं, आउट ऑफ दे देते हैं, ठीक है। चलो आ जाओ, इसलिए आपको बोला who wish to deposit, who wish to save part of their income with the bank, ठीक है। चलो, what do you mean by this time deposit? This deposit are repayable time, समय, एक समय खत्म हो गया, मान लो एक साल खत्म हो गया, तो बैंक को आपको आपका एफडी देना पड़ेगा। मान लो एक साल के लिए तुमने आरडी अकाउंट ओपन किया है, एक साल बाद जितना भी पैसा इकट्ठा हुआ है, ठीक है, मान लो पाँच हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये हर महीने आप जमा कर रहे थे, तो Five thousand into twelve month sixty thousand. आपको जब एक साल खत्म हो जाएगा तो तुम्हें सिक्सटी थाउजेंड प्लस कुछ इंटरेस्ट मिलेगा उसमें। ऐसा होता है कि सेवेंटी थाउजेंड मिलेगा, सेवेंटी टू थाउजेंड मिलेगा, ऐसा कुछ होता है उसमें, ठीक है। Done everyone. In other word they can be withdrawn only on maturity. Maturity पे ही विड्रॉन करोगे। यहाँ पे ऐसा नहीं था, यहाँ जब चाहे तब कर ले, आना जाना चलने दो। यहाँ ज़रा से ज़्यादा होता है, यहाँ पे थोड़ा कम होता है, कुछ लिमिट होती है, ठीक है। RD account refers to the deposit. अच्छा, they are in the form of RD and FD. Done, confuse मत होना। RD refers to deposit where customer deposits fixed amount at regular interval for specified period of time. एक फिक्स अमाउंट हर महीने पाँच पाँच हजार रुपए एट रेगुलर इंटरवल, मतलब एक महीने में एवरी मंथ पाँच हजार रुपए डालने का। तो आप लिखोगे कैसे एग्जाम में? इट रिफर्स टू डिपॉजिट, ऐसा डिपॉजिट है वेयर जहाँ पे जो बंदा है, कस्टमर है, वो बैंक में जाता डिपॉजिट करता है fix amount over a period of time या regular intervals of time. Done, okay. Fix deposit क्या होता है? It refer to lump sum amount. ये क्या होता है? ये लमसम अमाउंट होता है। एफडी, एक साथ पांच लाख रुपए डाल दिया मम्मा ने, अस्सी हजार रुपए डाल दिया, एक लाख रुपए डाल दिया, ठीक है। It refers to the lump sum amount deposited by customer for specified period of time. यहाँ पे रेगुलर इंटरवल्स आएगा, यहाँ पे स्पेसिफाइड पीरियड आएगा। कई बार आपको ऑब्जेक्टिव्स में पकड़ेंगे वो लोग इस पे। रेगुलर ही क्या? रिकरिंग, रिकर, रेगुलर, ठीक है, वो गया रिकरिंग डिपॉजिट। और FD specified period of time के लिए। Done. This deposit carries high rate of interest compare to all other deposit. Obviously छः परसेंट मिलता है, वो ज़्यादा ही है, बैंक देने के टाइम पे छः परसेंट से ज़्यादा नहीं देती है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट, लोन देने का। कमर्शियल बैंक यूटिलाइज सेविंग, वो ये जो आपने सेविंग करी है ये यूटिलाइज करती है saving and lend this funds to institution, individual for various purposes. Loan देती है और एडवांस देती है। मैडम लोन और एडवांसेस में डिफरेंस क्या है? आप अभी के अभी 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 आई थिंक आपका अकाउंट का almost majority chapters were finish. Now you guys tell me what's your the difference between loans and advances. क्या डिफरेंस होता है डियर लोन्स और एडवांसेस में? एनीवन? का हुए है, क्या डिफरेंस होता है? बोलो। अरे लोन्स क्या होता है, एडवांस क्या होता है, बोलो।
यस, लोन्स ऑब्वियसली लंबे समय के लिए होता है ऑन, लेकिन ऐसा नहीं है कि एडवांस हमेशा शॉर्ट पीरियड के लिए होता है, ऐसा भी नहीं है। But obviously yes, in general you can say जो बिल ऑफ एक्सचेंज वगैरह तुमने पढ़ा है ना, जो ओडी फैसिलिटी देती है ना बैंक आपको, अरे क्रेडिट कार्ड देती है ना, क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी, ये सारी एडवांस में आ जाएगी, ठीक है। Bills of exchange, credit card, तुम बिल्स ऑफ एक्सचेंज को वहाँ पे जाके डिस्काउंट करवाते हो, याद आ रहा है? Cash account debit to bills receivable, bill receivable गया, पैसा आया, ऐसा एंट्री मारते हो तुम, ठीक है। तो ये क्या हो गया, डिस्काउंट करा रहे हो, ये सर नो, आपने डिस्काउंट करा है, बैंक अकाउंट ले लो, bank account to B R account ऐसे ही पड़ा होगा, डिस्काउंट अकाउंट, डिस्काउंट क्योंकि खर्चा लगा है बैंक को, ठीक है। तो इस तरह से कोई एंट्री पड़ेगी by bank by discount to, uh, B R account, तो ये सारी चीज़ें क्या होती है डियर, डिस्काउंट करा है मतलब आपने, मतलब आपने, आप बिफोर टाइम चले गए, पहले ही चले गए आप बैंक के पास, मान लो तीन महीने बाद में आपको पैसा मिलने वाला था, तुम्हारे अंदर सब्र नहीं था, तुमको पैसे की ज़रूरत आज ही थी, तो तुम आज ही चले गए, बोले कि यार एक काम करो ना, तुम इंटरेस्ट चार्ज कर लो, थोड़ा पैसा कम दे दो मेरे को, दस हज़ार रुपये मिलने वाले हैं, तुम नौ हज़ार पाँच सौ दे दो, नौ हज़ार दे दो, चलो एटलीस्ट मेरा आज का काम तो हो जाएगा, समझ में आ रहा? तो in that case you discount the bill of exchange. और क्रेडिट कार्ड तो आपको पता ही है, क्रेडिट ओडी फैसिलिटी, ठीक है। तो ये एडवांस क्लियर हो गया। Now what do you mean by this term? Loans can be your call loans, your short term loan, your medium term loan and your long term loan. तो कभी भी ये मत समझना कि लोन जो होते हैं वो हमेशा लंबे समय के लिए होते हैं, वो शॉर्ट टर्म के लिए भी हो सकते हैं, ठीक है। बट एडवांस में दो ही चीज़ है, क्रेडिट ओडी फैसिलिटी एंड इधर bill B, bills of exchange. Done everyone. Longer the duration, अब यहाँ पे longer the duration greater will be the interest. Obviously जितने लंबे समय के लिए तुमने मान लो पच्चीस साल के लिए लोन लिया, ट्वेंटी फाइव ईयर्स के लिए तुमने होम लोन लिया, उतना ज़्यादा क्या हो जाएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा ना, ठीक है। मान लो तुमने दो साल के लिए लिया, ये भी लॉन्ग टर्म लोन है क्योंकि एक साल से बड़ा है, ये भी लॉन्ग टर्म लोन है। शॉर्ट टर्म लोन क्या होता है गाइस, जो एक साल के लिए ही है, ओनली अप टू वन ईयर, एक साल या उससे कम के लिए लोन है। लॉन्ग टर्म लोन क्या होता है, जो एक साल या उससे ज़्यादा है, तो ये भी ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म है, लेकिन, लेकिन दो साल या पाँच साल के लिए लिया तो ऑब्वियसली इंटरेस्ट रेट यहाँ पे कम है, यहाँ पे ज़्यादा है क्योंकि पच्चीस सालों के लिए लिया। डन। तो ये लाइन लिख कर आना, long term, longer the duration greater will be the rate of interest. आप बताओ उन्हें कि आपको हर एक छोटी छोटी चीज़ें, हर एक टेक्निकल चीज़ें मालूम है। एग्जामिनर को क्या चाहिए आंसर में, टेक्निकल चीज़ें आपको पता है, ये बता क्या हो। डन, गॉट इट। चलो Ancillary function मतलब फंड ट्रांसफर करना, पीरियोडिकली कुछ एक फिक्स अमाउंट पेमेंट करना, ठीक है। मान लो आपको आपके आ, किसी भाई को या आपके डैडी को एवरी मंथ आपको फिक्स अमाउंट डलवानी है, तो पीरियोडिकल पेमेंट एक उनको बोल दो कि इतने दिन को इतने बजे इतने टाइम पे मेरे जो भी है ये रिलेटिव उनको पेमेंट मिल जाना चाहिए। Foreign exchange, demat facility, mobile banking, collection of money, merchant banking, safe deposit lockers, internet banking, ये सब के थ्रू बैंक अच्छा खासा अदर सर्विसेज देती है। एंसिलरी सर्विसेज मतलब, एंसिलरी मतलब other services, other services. Done this part. And lastly your credit creation, which is the most important function, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है ये कमर्शियल बैंक का। बैंक क्रिएट, बैंक क्या करती है, they are the creators of credit. How? Demand and time deposits constitute primary deposits of bank. Obviously इन दोनों के अलावा कोई और डिपॉजिट नहीं है। कौन कौन सा? Demand deposit and time deposits के अलावा और कोई प्राइमरी डिपॉजिट नहीं है। आफ्टर मीटिंग रिजर्व रिक्वायरमेंट, यहाँ पे लिखना ऑफ आरबीआई, ब्रैकेट में भी लिखो सीआरआर एंड एसएलआर, आपको पता है जब सारी चीजें लिख कर आओ। Balance amount is used for giving loans, बचा हुआ पैसा हम उनको लोन देते हैं। Done, clear. The secondary deposits और derivative deposits are created out of loans given to bank. Secondary deposit जो होती है, ठीक है, secondary deposits, derivative deposit are created, वो क्रिएट की जाती है out of loans given to bank. मतलब, मतलब ये क्या हो गया पता है, जैसे फॉर एग्जांपल आपके आरबीआई ने आपको पैसे दिए हैं, ठीक है, आरबीआई ने कोई एक बैंक बोलो मुझे, बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, आरबीआई ने बैंक ऑफ इंडिया को कुछ लोन दिया है, इस लोन से बैंक ऑफ इंडिया और सामने क्रेडिट क्रिएट कर रही है, ये क्या हो जाएगा, secondary deposits. Then derivative deposit. This procedure is followed by entire banking system in the country. In short, commercial bank create deposits out of the loans given thereby and leading to credit creation. Done everyone? तो कितने पॉइंट्स पढ़े अपन ने? चार पॉइंट्स पढ़े। कमर्शियल बोला तो पैसा पैसा कमाने का है, इनका इंटरेस्ट है, इंटरमीडिएरी है वो कंट्री के फाइनेंशियल सिस्टम में, सेवर और इंटरमीडियरीज को, सेवर और इन्वेस्टर्स को वो साथ में लेकर आता है। प्रॉफिट सीकिंग है गाइस, बहुत हो सकता है, शेड्यूल हो सकता है, नॉन शेड्यूल हो सकता है। शेड्यूल कौन? जो आरबीआई एक्ट 1934 के सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड है, वो अगर वहाँ पे लिस्ट है तो वो शेड्यूल होगा, नहीं लिस्टेड है तो वो नॉन शेड्यूल होगा, ठीक है। कितने टाइप के होंगे? पब्लिक, प्राइवेट, रीजनल, रूरल। अरे पब्लिक प्राइवेट बोला, गांव के को छोड़ दोगे क्या आप? Regional, rural and foreign bank, foreign की बैंक, ठीक है। केन क्रॉस फाइनेंशियल इंटरमीडियरी है वो, Is a financial intermediary, a dealer in loans and debts. Functions क्या हो जाएगा? Acceptance of deposits and first point deposit accept किया, एडवांस कर रहे हो आप loans and advances, ancillary function and credit creation. Done everyone, learn हुआ मेरे साथ साथ, ठीक है। Do practice it one time, at least एक से दो बार ये आंसर्स लिख लिखो, एक बार खुद से देखे, बिना देख के लिखो, आपको समझ में आएगा आपको आपका इकोनॉमिक्स कितना स्ट्रांग है। खुद से अगर आप अच्छी तरह से लिख पा रहे हो तो ही मार्क्स मिल पाएंगे, नहीं तो नहीं, नहीं मिल पाएंगे। नहीं हो रहा है लिखने को, भूल रहे हैं, एक बार वापस से पढ़ो फिर लिखो। तो गाइस राइटिंग प्रैक्टिस बहुत नेसेसरी है थ्योरी के सब्जेक्ट्स में अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो। अदरवाइज यही थ्योरी आपको डुबाएगा, आप बोल भी नहीं पाओगे कि मैम, आप बोलोगे मैम मुझे तो बहुत अच्छे से आता था, इको का पेपर बहुत शानदार गया, लेकिन मार्क्स तो आए सिर्फ सेवेंटी आए, सिर्फ सेवेंटी एट आए, सिर्फ एटी एट आए, ऐसे रोओगे फिर बाद में रोने से कुछ नहीं होगा। अभी राइटिंग प्रैक्टिस की क्या, अभी राइटिंग प्रैक्टिस की तो वही इंपॉर्टेंट है, बाद में कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, ठीक है। मैं हर एक लेक्चर में ट्वेल्थ स्टैंडर्ड है गई, हर एक लेक्चर में मैं कुछ ना कुछ बोलती हूँ आप लोगों के लिए, तो प्लीज़ राइटिंग प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। चलो ओके, तो we will stop till here, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अलविदा, yes bye bye everyone, take care, खुदा हाफिज़।